राधे राधे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये भगवत गीता है। मैं इसमें अध्याय आठ में भगवत प्राप्ति कैसे होती है वो पढ़ूँगी। देखिए, मैं यहाँ से शुरू करती हूँ। किम तद ब्रह्मा, किम ध्यात्म, किम कर्म पुरुषोत्तम, अधिभूतम च किम प्रोतमधिदैवम किमुच्यते। इसमें जब अर्जुन भगवान कृष्ण से पूछते हैं, उस बारे में कहा, देखिए, अर्जुन ने कहा, हे भगवान, हे पुरुषोत्तम, ब्रह्मा क्या है, आत्मा क्या है, सकाम कर्म क्या है, यह भौतिक जगत क्या है तथा देवता क्या है, क्या करके यह सब मुझे बताइए। तो इस यहाँ पर भगवान कृष्ण अर्जुन को जवाब दे रहे हैं कि ब्रह्मा क्या है। आठ प्रश्नों का उत्तर दे रहे हैं। भगवान कर्म, भक्ति तथा योग और शुद्ध भक्ति की भी व्याख्या करते हैं। श्रीमद् भागवत में कहा गया है कि परम सत्य ब्रह्मा, परमात्मा तथा भगवान के नाम से जाना जाता है। साथ ही जीवात्मा या जीव को ब्रह्मा भी कहते हैं। अर्जुन आत्मा के विषय में भी पूछता है, जिससे शरीर, आत्मा तथा मन का बोध होता है। वैदिक कोश निरुक्त के अनुसार आत्मा का अर्थ मन, आत्मा, शरीर तथा इंद्रियाँ भी होता है। अर्जुन ने परमेश्वर को पुरुषोत्तम या परम पुरुष कहकर संबोधित किया है, जिसका अर्थ यह होता है कि वह ये सारे प्रश्न अपने एक मित्र से नहीं, अपितु परम पुरुष से उन्हें परम प्रमाण मानकर पूछ रहा था, जो निश्चित उत्तर दे सकते हैं।